सुपेला रेलवे फाटक पर बनने वाले अंडरब्रिज का कार्य अब फाटक के दूसरी ओर सुपेला की तरफ बढ़ चला है। इस अंडरब्रिज के डिजाइन की वजह से दक्षिण गंगोत्री के व्यापारियों के व्यापार समाप्त हो जाने का खतरा बना हुआ था, जिसे लेकर व्यापारियों ने अपना विरोध भी दर्ज करा, अपनी बात शासन प्रशासन तक बताई और अब इन व्यापारियों के हित को देखते हुए इसमें बदलाव किया गया है। परंतु अब भी एक पेंच फंस रही है, जो शायद अंडरब्रिज के कार्य को भविष्य में बाधित कर सकता है। इसे लेकर व्यापारी संघ के अध्यक्ष से खास चर्चा की गई, जिसमें समस्या और समाधान की जानकारी हुई।
नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बार फिर खड़े हैं सुपेला के उस रेलवे फाटक पे जहां से अंडरब्रिज बनना तय है और अब रेलवे पटरी के सुपेला की तरफ कार्य प्रारंभ हो चुका है। कार्य किस तरह से हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे दक्षिण व्यापारी गंगोत्री संघ ने इसका काफ़ी विरोध किया था इसके डिज़ाइन को लेकर के। फाइनली डिज़ाइन बदली है या नहीं बदली है, क्योंकि काम शुरू हो चुका है और काम शुरू होने का मतलब है कि कुछ ना कुछ व्यापारी संघ को आ, संतुष्टि मिली है, तब वो काम शुरू हो पाया है। हम इस मामले में बात करना चाहेंगे दक्षिण गंगोत्री व्यापारी संघ के अध्यक्ष महमूद साहब से। महमूद साहब, सबसे पहले स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
महमूद साहब बताएंगे कि ये जो अंडरब्रिज जो बनना था, हाँ। इस अंडरब्रिज को लेकर के बहुत सारी विषमताएं थी। दक्षिण गंगोत्री का जो बाजार है ये पूरा खत्म होने की कगार पर था।
जी जी।
तो ऐसा क्या हुआ, आप लोगों का काफ़ी लंबा विरोध चला है और आ, मतलब किस तरह से बात बनी है जो आज आप लोग तैयार हो गए हैं यहाँ काम कराने के लिए?
तो हम लोग तो यहाँ पर विरोध के लिए कभी थे नहीं। हम लोग चाह रहे थे कि ये मार्केट हमेशा चलता रहे। उसके लिए हमें दो तीन बातें रखी थी रेलवे और उनके सबके सामने। कलेक्टर महोदय के पास भी गए थे चार पांच बार, चार पांच बार कमिश्नर, जोन कमिश्नर के पास भी गए थे। तो उन्होंने आश्वासन दिया था कि आपको जैसी मांग है हम वैसी करेंगे। तो हमने ढाई मीटर पहले इसको करवाया, दोनों मार्केट का सेंटर लिया। तो सेंटर में जो आ रहा था तो उन्होंने कर दिया सेंटर का, बोले हमने कर दिया इसको। और वहाँ पर गड्ढा बढ़ाया भी गया था उसको और उस साइड में बनाया गया। तो हमको संतुष्ट है कि ढाई मीटर बढ़ा। और उसके बाद फिर हम चाह रहे हैं कि इसमें जो दोनों मार्केट का जॉइंट है पूरा ख़त्म हो रहा है जॉइंट, वहाँ का रास्ता भी बंद हो रहा है, बीच का सर्कस मैदान वाला भी बंद हो रहा है। इसलिए हम चाह रहे थे कि ये के लॉन्च के पास वाला रास्ता जो फाटक के सबसे पास है वो दोनों मार्केट को जोड़ने के लिए बना के दिया जाए। तो इसके लिए हमने सांसद महोदय बघेल साहब के पास गए थे, तो आए भी थे यहाँ स्पॉट पे और उन्होंने आश्वासन दिया कि मैं ये बनवा के दूंगा। लेकिन अब थोड़ा सा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि रेलवे वाले बोल रहे हैं कि हम साढ़े तीन मीटर का देंगे चौड़ाई, और साढ़े तीन मीटर में सर यहाँ पर कोई इतना बड़ा मार्केट है सराफा, यहाँ कोई बाइक में साइकिल में सराफा सोना चांदी लेने नहीं आता, चार चक्के में आता है और चार चक्का यहाँ से साढ़े तीन मीटर में नहीं निकल पाएगा क्योंकि दोनों साइड दीवार भी होगी, वो तीन ही मीटर का रास्ता बचेगा। तो उन लोग समझ नहीं रहा, बड़ी मार्केट है, यहाँ कम से कम हमको पाँच मीटर चौड़ाई का रास्ता चाहिए। तो इस बात पे हम लोग अभी बैठे हैं।
बाकी की मांगे आपकी पूरी हो चुकी हैं, जो ढाई मीटर जो छोड़ना था और उसके बाद जो नाली थी वो नाली भी सरक गई है।
जी जी हाँ।
तो अभी भी लेकिन एक चीज़ देखा जा रहा है कि कुछ व्यापारी यहाँ से दुकानें खाली करके जा रहे हैं, ऐसा क्यों?
हाँ। ये क्या है कि अब जब ये फाटक बंद हो गया है तो रास्ता बंद होने के कारण तो वो वैसे ही पब्लिक कम हो गई, ग्राहकी कम हो गई, तो जो किराएदार है वो तो भागेगा ही, वो किराया कहाँ से लाएगा भाई? जब ग्राहक नहीं आएगा, बिकेगा नहीं उसका सामान, तो ग्राहक तो नहीं आएगा। जो खुद दुकानदार हैं वो तो कहीं नहीं जा सकते, वो तो बैठे ही हैं अभी। अब ये मार्केट के बनने के बाद देखते हैं कि हमको क्या क्या रास्ता मिलता है। अगर कनेक्टिविटी रहेगी अच्छी, ग्राहक का आना जाना रहेगा तो, तो दुकानें फिर उठ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है।
जैसा कि आप बोल रहे हैं कि आकाशगंगा और दक्षिण गंगोत्री को जोड़ने के लिए पाँच मीटर की सड़क की मांग की है आपने, जो ये सामने हमारा दिख पा रहा है।
जी ये के लाउंज के सामने से लेके ये एस बी I के एटीएम के सामने।
हाँ, और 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 रेलवे प्रशासन इसको मात्र साढ़े तीन मीटर दे रहा है।
जी
अगर वो साढ़े तीन मीटर ही देगा, आपकी बात अगर नहीं मानता है, उस, उस कंडीशन में क्या होगा?
जी नहीं तो हम तो ना उस कंडीशन में हम यहाँ नहीं बनने देंगे, फिर फिर हमको चाहिए नहीं यहाँ पुल, हम बिल्कुल कनेक्टिविटी फिर नहीं चाहते। भाई पुलिस वालों को भी तो यहाँ से आना जाना पड़ेगा। कभी मान लो चोरी हुआ उधर, तो आदमी बाइक में इधर से भाग जाएगा तो पुलिस गाड़ी तो आ नहीं पाएगी इस तरफ, तो कैसा करेंगे फिर उन लोग घूम के आएंगे, तब तक चोर बैठा रहेगा क्या? उसके लिए कम से कम चार चक्कर निकलने के लायक जगह होनी चाहिए, तो कम से कम पाँच मीटर दे रेलवे प्रशासन, तब तो सबके लिए हाँ नहीं हम फिर काम नहीं, हम फिर बनने नहीं देंगे यहाँ, हम बनने नहीं देंगे, हमको पाँच मीटर चाहिए कम से कम।
सवाल फिर वही है कि अगर रेलवे प्रशासन पाँच मीटर नहीं देता। बिल्कुल साफ बात है कि अब तक जो इन्होंने मांग की है, रेलवे प्रशासन हो, जिला प्रशासन हो, उन्होंने व्यापारियों के दर्द को समझा है और उनकी मांगों को पूरा किया है। लेकिन ये एक मांग कहीं ना कहीं गले की हड्डी बना हुआ है रेलवे प्रशासन के लिए भी और व्यापारी संघ के लिए भी, क्योंकि दक्षिण गंगोत्री का जो व्यापार है वो आकाशगंगा के थ्रू ही होना है और जब कनेक्टिविटी नहीं होगी तो जाहिर सी बात है यहाँ के व्यापारी व्यापार नहीं कर पाएंगे और उनको भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। तो देखना होगा कि आगे रेलवे प्रशासन हो, जिला प्रशासन हो या छत्तीसगढ़ प्रशासन हो, दक्षिण गंगोत्री के व्यापारियों की मांग को किस तरह से पूरा करता है या दक्षिण गंगोत्री पूरी तरह बर्बाद हो जाता है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए सहयोगी प्रवीण मिर्जे के साथ मैं हूं संतोष शर्मा।